नमस्कार साथियों, मैं विष्णुकांत उपाध्याय आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel The Historika पर। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। साथियों, बीएचयू की तरफ से पीजी के सेकेंड राउंड का जो रिजल्ट है जारी किया जा चुका है और रिजल्ट जारी होने के बाद आप सभी के ईमेल पे एक मेल भेजा जा रहा है बीएचयू की तरफ से, जिसको कि लेकर आप लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। और जिन भी बच्चों का सिलेक्शन पहले राउंड में हुआ था और उन्होंने अपना सीट वगैरह अपग्रेड करने के लिए रखा था, उनका एडमिशन विड्रॉ दिखा रहा है। तो इन सारी चीज़ों का समाधान क्या है, मेल का मतलब क्या है, आपको करना क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो मेरे प्यारे साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे ऐप, टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, वहाँ पर ज़रूर से जुड़ जाइएगा अगर आपको कोई भी न्यूज़ सबसे पहले पता करना है तो। ऐप को अगर आप डाउनलोड कर लेंगे तो वहाँ से आप अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ की कट ऑफ वगैरह भी देख सकते हैं। तो चलिए भाई वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले जानेंगे कि ये जो मेल बीएचयू की तरफ से भेजा जा रहा है आप सभी लोगों को, उस मेल का मतलब क्या है, किन-किन बच्चों को भेजा जा रहा है और साथ ही सीट एक्सेप्ट किसको करना है, ये पहली बात। दूसरी बात कि आप सभी लोगों का एडमिशन विड्रॉ क्यों दिखा रहा है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में मैं इस वीडियो में आप लोगों को अभी बता देने वाला हूं। तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आप सभी लोगों को एक ऐसा मेल जो है भेजा जा रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, अगर आपका सिलेक्शन पहले राउंड में हुआ है और दूसरे राउंड में हुआ है तब भी आप सभी लोगों को एक ऐसा मेल भेजा जा रहा है आप सभी के मेल आईडी पे, जो मेल आईडी आपने बीएचयू का फॉर्म भरते समय दिया था। तो यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों देख सकते हैं कि अलग-अलग कोर्स वाइज जो है यह मेल भेजा जा रहा है, अलग-अलग डिपार्टमेंट की तरफ से भेजा जा रहा है। और जिन बच्चों का सिलेक्शन पहले राउंड में हो चुका है उन बच्चों का एक ही प्रश्न है कि सर पोर्टल पे सीट एक्सेप्ट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, जिनका सेकेंड राउंड में हुआ है, ठीक है ना, यानी कि उनको किसी भी राउंड में एडमिशन नहीं मिला था और डायरेक्ट सेकेंड में मिल रहा है, तो उनके तो पोर्टल पे सी-, सीट को एक्सेप्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन जिन्होंने पहले राउंड में ही सीट एक्सेप्ट कर लिया था और उनका अपग्रेड हो गया है, लेकिन उनके पोर्टल पे सीट एक्सेप्ट करने का तो ऑप्शन नहीं आ रहा है, लेकिन ये मेल ज़रूर जा रहा है आप सभी लोगों को। तो देखिए भाई, परेशान नहीं होना है इस मेल को देख के, आपको अपना पोर्टल लगातार चेक करते रहना है। अगर आपका सिलेक्शन पहले राउंड में हो चुका है और आपने फ़ी पेमेंट कर दिया है, आपका सीट जो है अपग्रेड हो चुका है, क्योंकि अगर आप पहले राउंड में फ़ी पेमेंट तभी कर पाए थे जब आपने सीट एक्सेप्ट किया था। तो देखिए दूसरे राउंड में अब क्या होगा कि आपका सीट तो अपग्रेड होगा, लेकिन अब आपको एक्सेप्ट करने का मौका नहीं मिलेगा। एक्सेप्ट उन्हीं बच्चों को करने के लिए बोला जाता है जो पहली बार, जिनका एलोकेशन पहली बार होता है, ठीक है। तो अब आपने तो एक बार अपना सीट एक्सेप्ट कर लिया है, तो अब दोबारा से आपको एक्सेप्ट न करने के बजाय अपग्रेड कर, करने को कहा जाएगा, ठीक है ना। तो अगर आपका अपग्रेड हो गया है, आपके पोर्टल पे सीट एक्सेप्ट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपका अपग्रेड हो गया है, तो परेशान होने वाली कोई बात नहीं है इस मेल को देख के। यह मेल नॉर्मली सभी बच्चों को भेजा गया है। हो सकता है कि कोई टेक्निकल इशू हो कि पहले राउंड वाले बच्चों को भी चला गया है और सेकेंड राउंड वाले भी बच्चों को चला गया है, लेकिन हाँ, आपको अपना पोर्टल लगातार चेक करते रहना है। किन प्रोसेस से गुजरना है मैंने ऑलरेडी आप सभी लोगों को बता दिया है, ठीक है। एक अलग से वीडियो बनाकर आपको सारी चीज़ें समझा दी गई हैं। अगर आपका सिलेक्शन सेकेंड राउंड में हुआ है, आपका एडमिशन पोर्टल पे विड्रॉ भी दिखा रहा है, तो उसके बारे में भी मैं बताऊंगा आप लोगों को, तो इसलिए परेशान मत होइएगा। अगर ये मेल आपको जा रहा है, पहले राउंड वाले जितने भी बच्चे हैं और उनका सारा पोर्टल सही सही है, उन्होंने सीट एक्सेप्ट करने के बाद फ़ी पेमेंट कर दिया है, सीट लॉक कर लिया है, फिर भी ये मेल आपको गया है तो परेशान होने की कोई बात नहीं है। लेकिन जिन बच्चों का सिलेक्शन सेकेंड राउंड में हुआ है, आपको इन सभी प्रोसेस से गुजरना होगा। आपको सबसे पहले सीट एक्सेप्ट करना होगा पहले नंबर पे, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तीसरे नंबर पे क्या होगा, आपको पेमेंट की लिंक जाएगी। ये नए बच्चों के लिए है जिनका सेकेंड राउंड में न्यू एडमिशन हुआ है। और फर्स्ट राउंड में जिन बच्चों का एडमिशन हुआ है उनका क्या होगा, तो भाई देखिए, आपको सीट एक्सेप्ट न करने के बजाय क्या होगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अगर अपग्रेड हुआ है तो, जैसे मानिए कि आपको तीसरे नंबर की चॉइस मिली थी, अपग्रेड होकर सेकेंड वाली चॉइस मिल गई है, तो अब क्या होगा कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और हो सकता है कि आपसे दोबारा से फ़ी पेमेंट करने को कहा जाए, हो सकता है, अभी क्लियर नहीं है, क्लियर मैं आप लोगों को दोपहर तक बता दूंगा। तो हो सकता है कि अगर जैसे कि आपका एफिलिएटेड में एडमिशन हुआ था बारह हज़ार रुपये देकर, ठीक है, और आपका मेन कैंपस में सेकेंड चॉइस मिला है पेड सीट पे जिसकी फ़ीस सोलह हज़ार रुपये है, तो हो सकता है कि और चार हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़े। अगर आपका अपग्रेड हुआ है तो, अपग्रेड होकर कुछ अच्छा मिला है तो, अगर उसकी फ़ी ज़्यादा है तो, ठीक है। तो जिन बच्चों का सिलेक्शन पहले राउंड में हुआ है उनको ये काम करना है। बाकी आपको अपना पोर्टल लगातार चेक करते रहना है, कोई भी क्वायरी वगैरह आपको तो नहीं आ रही है, ये सारी चीज़ें आपको देखते रहने की ज़रूरत है, ठीक है। यहाँ पे सबसे ज़रूरी बात इन्होंने एक चीज़ लिखा है कि जो आपका अपग्रेड वाला पोर्टल है, ठीक है ना, जब आप फ़ी पेमेंट कर लेंगे तो वहाँ अपग्रेड और फ्रीज करके आएगा, तो उस पर आपको कुछ ना कुछ एक्टिविटी करना पड़ेगा। अगर आपको अपग्रेड करना है तो अपग्रेड करिए, लॉक करना है तो लॉक करिए, लेकिन कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, ठीक है ना, उसको आप ऐसे मत छोड़िएगा, ठीक है। अगर आपको आपकी पसंदीदा चॉइस मिल गई है तो उसको लॉक कर लीजिए, अगर पसंदीदा चॉइस नहीं मिली है तो अपग्रेड के लिए डाल दीजिए, बट ये काम आपको करना है। तो यही सारी महत्वपूर्ण चीज़ें रही। अब थोड़ा सा एडमिशन विड्रॉ करके आ रहा है आप सभी लोगों के पोर्टल पे, जिन बच्चों का सिलेक्शन पहले राउंड में हो चुका था, यहाँ पर एडमिशन विड्रॉ लिख के आ रहा है, तो इसको लेकर कोई भी परेशान होने की बात नहीं है। आपने अगर अपने पोर्टल पे एडमिशन को विड्रॉ नहीं किया है फिर भी आपके पोर्टल पे ऐसा आ रहा है तो परेशान मत होइए, कल से सभी बच्चों के पोर्टल पे लिख के आ रहा है, ठीक है ना। अभी तक लगभग मुझे 200 बच्चों ने ये शिकायत कर दी है कि सर मेरे पोर्टल पे ऐसा लिख के आ रहा है, बट मैंने अभी तक ऐसा कुछ किया भी नहीं है। बट ये समस्या धीरे धीरे सॉल्व हो जा रही है, ठीक है। पोर्टल अपडेट हो रहा है तो हो सकता है कि इसकी वजह से ये सभी बच्चों के पोर्टल पे आ गया हो, तो परेशान होने की कोई बात नहीं है। अगर आपका सेकेंड राउंड में सिलेक्शन हुआ है तो हो सकता है कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए, फिर से आपको फ़ी पेमेंट को कर, करने को कहा जाए, बट सीट एक्सेप्ट करने को नहीं आने वाला है। अगर मेल जा रहा है तो मेल को देख के परेशान मत होइए, आराम से काम लीजिए, अपना पोर्टल लगातार चेक करते रहिए। कोई भी एक्टिविटी होती है तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे सबसे पहले स्क्रीनशॉट के साथ मैसेज भेजिए कि सर ऐसा ऐसा हो रहा है पोर्टल पे, तो फिर मैं आप लोगों को उसके बारे में बताऊंगा। तो मेरे प्यारे साथियों, यही रही आप सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण खबर। परेशान होने की कोई बात नहीं है, अच्छे से समझ के करिए। सभी वीडियोज़ जो है हमारे चैनल पे पड़ी हुई हैं, एक एक करके देख लीजिए, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाइए, वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।